सो गाइस, क्या आप लोग का भी ये जो T900 Ultra smart watch रहता है, इसका आप लोग का स्पीकर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर इसके स्पीकर से आप लोग का साउंड नहीं आ पा रहा है। क्या आप लोग का भी SMART WATCH में यहाँ से वॉल्यूम जो इंक्रीज नहीं हो पा रहा है? अगर नहीं हो पा रहा है तो आप लोग यहाँ पर देखो आप लोगों को करना क्या है। देखो सभी चीज़ होता है, अगर आप लोग स्मार्टफोन को भी अपडेट करते हो तो वहाँ पर न्यू न्यू फीचर आप लोग को देखने को मिलते हैं। उसी तरीके से अगर आप लोग इस SMART WATCH को ओ टी अपग्रेड करोगे, यानी कि आप लोग इस T900 Ultra smart watch को एक बार सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दोगे, उसके बाद आप लोग इस ये जो स्पीकर प्रॉब्लम है ये आप लोग का सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए आप लोग को यहाँ पे क्या क्या करना होता है। सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे करना क्या है, आप लोग को इसका ब्लूटूथ को ऑन कर देना होगा। एंड then Bluetooth on करने के बाद आप लोग को स्मार्टफोन से कनेक्ट कर देना। आप जिससे आप लोग कनेक्ट करते हो उसी से आप लोग को कनेक्ट करना है। यहाँ तो मैं अपने स्मार्टफोन से यहाँ पर नहीं कनेक्ट करता हूँ, यहाँ तो मैं अपने SMART WATCH से ही से कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर ऐप्स को ओपन कर लिया है। ऐप्स ओपन करने के बाद सिंपली आप लोग को इस SMART WATCH को इससे कनेक्ट करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखो ऐप्स जो अभी यहाँ पर ओपन हो रहा है। आप जैसे आप लोग SMART WATCH को कनेक्ट करोगे तो आप लोग को SMART WATCH को एक बार जरूर आप लोग को अपडेट कर देना है। सेट का ऑप्शन के ऊपर करोगे क्लिक, क्लिक करने के बाद जो आप लोग को सिंपल डिवाइस को पहले यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर डिवाइस देख सकते हो, कनेक्ट कर लेते हैं। पहले हम लोग इसे स्कैन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर T900 Ultra आप लोग को देखने को मिल जाएगा। अगर नहीं आ रहा है, बहुत में होता क्या कि ये जो SMART WATCH रहते हैं कनेक्ट जल्दी यहाँ पर नहीं होता है, तो आप लोग को सिंपल कनेक्ट कर देना है इसे। अब जैसे आप लोग यहाँ पे कनेक्ट कर दोगे, कनेक्ट कर देने के बाद जो है आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेंगे ओ टी अपग्रेड। अब देखो यहाँ पर जो आप लोग को ओ टी अपग्रेड यहाँ पर कर देना है। अब जैसे आप लोग जो है इस SMART WATCH को अपडेट करोगे, अपडेट करने के बाद आप लोग का SMART WATCH को यहाँ पर जो स्पीकर देखने को मिलते हैं, ये जो छोटा सा स्पीकर दिया गया है इसके अंदर आपका आप लोगों ने देखा होगा मैंने यहाँ पर टीयर डाउन का भी वीडियो बनाया है, आप लोग चाहो तो देख सकते हो उस वीडियो को। वहाँ पर जो मैंने यहाँ पर बताया है कि इस SMART WATCH में आप लोग किस तरीके का वहाँ पर स्पीकर देखने को मिलते हैं। मैंने इस SMART WATCH को पूरा ओपन किया है, आप लोग उस वीडियो को देख सकते हो। T900 Ultra smart watch का स्पीकर कैसे रिप्लेसमेंट करें, अगर आप लोग को उस वीडियो देखना तो वहाँ पर आप लोग देख सकते हो। आई बटन पर आप लोग को दिख रहा होगा वीडियो, आप लोग आई बटन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आप लोग इसका पूरा डिटेल वीडियो देख, देख सकते हो। उसके बाद देखो यहाँ पर आप लोग को जो बहुत छोटा सा स्पीकर दिया गया है, तो इसमें बहुत छोटा स्पीकर, उसीलिए आप लोग का जो है इसका SMART WATCH के स्पीकर से उतना आप लोग को आवाज़ ज़्यादा यहाँ पर नहीं आता। आप देखो आप लोग साउंड क्वालिटी को किस तरीके से इंक्रीज कर सकते हो। अगर आप लोग का जैसे SMART WATCH में साउंड आता है नॉर्मल, तो मैं अगर आप लोग यहाँ पर दिखाऊं तो चलिए पहले हम लोग इसका जो यहाँ पर ब्लूटूथ को अनेबल करते हैं। इसके बाद हम लोग यहाँ पर जो है एक म्यूजिक आप लोग यहाँ प्ले करके दिखाते हैं कि इस, इस SMART WATCH में किस तरीके का आप लोग को यहाँ पर जो है साउंड क्वालिटी इससे कैसा आप लोग का निकल कर आता है। तो पहले तो मुझे यहाँ पर कनेक्ट करना होगा, जैसे कि कनेक्ट हो चुका है, फ़ोन कॉल मीडिया ऑडियो को यहाँ पर अनेबल करना होगा। इसके बाद जो सिंपल हम लोग चले आते हैं यहाँ पर म्यूजिक के ऑप्शन के ऊपर, एंड then हम लोग म्यूजिक को ओपन करते हैं।
तो यहाँ पर देख ही सकते हो किस तरीके आप लोग को यहाँ पर जो है इस SMART WATCH में साउंड क्वालिटी देखने को मिल रहा है। ज़्यादा तो मैं म्यूजिक नहीं बजाऊंगा, कॉपीराइट भी आ सकता है, उसी लिए देख सकते हो फ्रेंड्स। तो कुछ इस तरीके का आप लोग को यहाँ पर जो इसमें साउंड क्वालिटी अभी देखने को मिल रहे होंगे। उतना यहाँ पर लाउड नहीं है इस SMART WATCH में। अगर इस SMART WATCH से मैं बजाऊँ तो बहुत लाउड यहाँ पर करता है, क्योंकि ये जो है एंड्रॉयड SMART WATCH है, इसमें बहुत अच्छा स्पीकर यहाँ पर यूज़ किया गया। बट इसमें ये चाइना का SMART WATCH है, इसमें बहुत अच्छा स्पीकर आप लोग को यूज़ नहीं किया गया है। बहुत घटिया क्वालिटी का इसमें स्पीकर यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। ऐसा लगना चाहिए कि हाँ इसमें स्पीकर दिया गया है, बट वहाँ पर आप लोग को एक प्लास्टिक का टुकड़ा रहता है, उसी को ओनली यहाँ पर जिसमें दे के देन कॉइल को इसमें लगा दिया जाता है, बस हो गया स्पीकर का काम। रियल में यहाँ पर जो आप लोग को उतना अच्छा क्वालिटी का स्पीकर इसमें नहीं दिया जाता है। बट इसमें यहाँ पर जो रहता है एंड्रॉइड SMART WATCH में आप लोग को अच्छा स्पीकर यहाँ पर क्वालिटी देखने को मिलता है, जिसमें कि आप लोग का यहाँ पर जो है रियल में स्पीकर दिया जाता है, बट इसमें आप लोग का रियल स्पीकर यहाँ पर अच्छा से नहीं दिया जाता है। आप लोग देख लेना उस वीडियो को, नहीं देखे हो तो आप लोग को पता चल जाएगा इस SMART WATCH में आप लोग कैसा स्पीकर देखने को मिलते हैं। अब चलिए बात करते हैं इस SMART WATCH में हम लोग किस तरीके से वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हैं। आप लोग को पहले कनेक्ट कर देना है SMART WATCH, तो यहाँ पर वॉल्यूम का देखने को मिलेगा। आप लोग इसे यहाँ पर इस तरीके से क्लिक करके आप लोग पूरा इसको वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हो। अब देखो एक साउंड आप लोग को यहाँ पे प्ले करना है, तो यहाँ पर म्यूजिक में जाएंगे एंड देन उसके बाद सिंपली इसके ऊपर साउंड के ऊपर क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आप लोग को इसमें साउंड को प्ले करना है। अब आप लोग सोच रहे हो कि ये किस चीज़ का साउंड है, तो ये मेरा ही साउंड है। तो मैंने इस SMART WATCH में रिकॉर्ड करके किया था। बहुत लोग को होता क्या है कि यहाँ पर जो है पता ही नहीं चलता कि किस तरीके से उसे स्पीकर क्लीन करना है। आप लोग चाहो तो फिक्स माई स्पीकर के ऑप्शन के ऊपर जाके अपने स्मार्टफोन में फिक्स माई स्पीकर को यहाँ पर जो जाना है गूगल पे फिक्स माई स्पीकर को सर्च करना है, वहाँ पर आप लोग का ओपन हो जाएगा। देन वहाँ से आप लोग को SMART WATCH को कनेक्ट करके देन वहाँ पर प्ले करना है। बट उसमें 90% चांस रहता है कि आप लोग का स्पीकर भी डैमेज हो सके, क्योंकि बहुत लोग यहाँ पे करते हैं कि आप पूरा फुल साउंड दे देते हैं एंड देन उसे प्ले कर देते हैं। इससे होता क्या, मेरे साथ खुद भी ऐसा हुआ है, वहाँ पर जो पूरी तरीके से इसका स्पीकर जो था डैमेज हो गया। जैसा आवाज़ आता था वैसा भी यहाँ पर जो आवाज़ नहीं आता रहा था। बट था यह कि आवाज़ तो फ्रेंड्स फटा हुआ आ रहा था, बट थोड़ा सा उससे लाउड आवाज़ आ रहा था। उसीलिए अगर आप लोग फिक्स में स्पीकर का यूज़ करोगे तो थोड़ा सा आप लोग को लिमिट में यूज़ करना है। आप लोग यहाँ पर जो वॉल्यूम को इतना आप लोग को रखना है यहाँ पर, एंड देन स्मार्टफोन से पूरी तरीके से वॉल्यूम को फुल कर देना है। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर जो है 5 मिनट्स आप लोग को वहाँ पर जो है इसे प्ले करके रखना है। इसके बाद आप लोग यहाँ पे खुद ही पता कर लोगे अपने SMART WATCH में वॉल्यूम का फ़र्क कितना आप लोग को वहाँ पर देखने को मिलता है। तो यह तो मैंने यहाँ पर आवाज़ को रिकॉर्ड किया था। फिक्स माई स्पीकर का भी मैंने यहाँ पर जैसे SMART WATCH में करके दिखाया कि किस तरीके से वॉल्यूम को इंक्रीज आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। वो अगर आप लोग को वीडियो देखना है तो हमारे चैनल पर जाकर आप लोग वहाँ पर वो वीडियो को भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि फिक्स माई स्पीकर को किस तरीके से इस SMART WATCH हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं वॉल्यूम को इंक्रीज करने के लिए। देखो बहुत लोग का यहाँ पर प्रॉब्लम यह भी है कि यहाँ पर जो इस, इसका स्पीकर से तो एक तो आवाज़ नहीं आता है, दूसरा यह कि यहाँ पर जो है किसी किसी का स्पीकर यहाँ पर वर्क नहीं करता। आप बहुत लोग ये भी पूछते हैं क्या हम लोग इस SMART WATCH का स्पीकर को रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि हम लोग क्या इस SMART WATCH में जो स्पीकर दिया गया है उसे हम लोग चेंज कर सकते हैं, दूसरा लगा सकते हैं। तो ये तो मैं यहाँ पर नहीं बता सकता, बट अगर आप लोग यहाँ पर शॉप में जाओगे तो वहाँ अगर आप लोग बोलोगे मुझे इस SMART WATCH का स्पीकर को रिप्लेस करना है, दूसरा लगाना है स्पीकर, अगर उसके पास स्पीकर होगा तो वो यहाँ पर लगा देंगे, क्योंकि स्मार्टफोन के शॉप में अगर आप लोग वहाँ पर जाओ तो बहुत अलग अलग आप लोग को वहाँ पर जो स्पीकर देखने को मिलते हैं। अगर उस वैसा स्पीकर रहा वहाँ पर जो इस SMART WATCH में लगा देंगे। अगर वो स्पीकर आप लोग का SMART WATCH T800 Ultra या T900 Ultra SMARTWATCH में लग गया तो, तो आप लोग का बहुत अच्छा वहाँ पर जो आवाज़ करने वाला है SMART WATCH। जैसा आप लोग का ये SMART WATCH आवाज़ करता है एंड्रॉइड SMART WATCH, वैसा आप लोग का ये SMART WATCH में भी साउंड आप लोग का आने लगा है। देन आप लोग का भी SMART WATCH का साउंड प्रॉब्लम, स्पीकर प्रॉब्लम जो है पूरी तरीके से हट जाएगा। अब देखो 90% चांस यह भी रहता है कि यहाँ पर जो इसका स्पीकर का रहता है साइज बहुत ज़्यादा छोटा है एंड देन अदर स्पीकर का जो साइज रहता है बहुत ज़्यादा वहाँ पर बड़ा रहता है। अब ये भी होता है कि वहाँ पर जो स्पीकर मिलना असंभव हो जाता है, वहाँ पर जो स्पीकर नहीं मिलता है। तो उसीलिए यहाँ पर जो है हो सकता है कि अगर आप लोग का जिस दुकान में आप लोग गए हो वहाँ पर अगर आप लोग को स्पीकर मिल जाता है तो आप लोग लगा लेना, अदरवाइज़ तब तो आप लोग कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि इस SMART WATCH में आप लोग को वॉल्यूम इंक्रीज़ करने का कहीं पर भी वैसा फंक्शन नहीं दिया गया है। अगर आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर जैसा मैंने बताया, अगर आप लोग यहाँ पर जो है इस SMART WATCH को कनेक्ट कर देना स्मार्टफोन से, देन आप लोग म्यूज़िक को ही इसमें प्ले करके देखो, एक, एक दो घंटा आप लोग म्यूज़िक को इसमें बजा कर देखो, या एक दो घंटा बैटरी बैकअप नहीं दे पा रहा है तो आप लोग आधा घंटा ही म्यूज़िक बजा के चेक करना। उसके बाद हो सकता है कि अगर आप लोग का SMART WATCH में वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाए तो आप लोग वो भी चेक कर सकते हो। बट जहाँ तक मुझे लगता है कि इस SMART WATCH का ज़्यादातर वॉल्यूम इंक्रीज़ नहीं होता। अगर आप लोग ऐसा सेटिंग करोगे तो कुछ हद तक हो सकता है टेन टू ट्वेंटी परसेंट आप लोग का ओनली जो वॉल्यूम इंक्रीज हो सकता है। अब ऐसा नहीं कि आप लोग का वन थाउजेंड परसेंट जैसा मैंने बताया तो वहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीज पूरा हो जाएगा, वैसे तो नहीं होने वाला है। ये कोई स्मार्टफोन नहीं है जिसमें कि आप लोग का वाटर चले गया, आप लोग वहाँ पर जो है यूज़ करो तो आप लोग का जैसा स्मार्टफोन में स्पीकर रहता है वैसा तो इसमें आवाज़ नहीं करने वाला है। SMART WATCH है, थोड़ा लो प्राइस है, लो बजट में आता है SMART WATCH, इसीलिए इसका, इसका स्पीकर भी थोड़ा लो दिया गया है। अगर आप लोग इसका स्पीकर को चेंज कराओगे तो हाँ हो सकता है कि आप लोग का बहुत ज़्यादा यहाँ पर आवाज़ आने लगे इस SMART WATCH के स्पीकर से। तो आप लोग चेंज कराना हो तो करा सकते हो, अदरवाइज़ आप लोग को चेंज नहीं कराना है, अपने से स्पीकर का थोड़ा सा टेन टू ट्वेंटी परसेंट वॉल्यूम को इंक्रीज़ करना है तो आप लोग कर सकते हो, जैसा मैंने आप लोग को बताया। या तो आप लोग म्यूज़िक बजा लो इस SMART WATCH में, या तो आप लोग किसी म्यूज़िक को रिकॉर्ड कर लो वाइब्रेशन वाला, और या तो आप लोग यहाँ पर जो है फिक्स माई स्पीकर पर जाके आप लोग इस SMART WATCH का वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर लो। तो इसी तरीके से आप लोग जो है इस SMART WATCH का वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पर कोई भी तरीका नहीं है करने का। या तो दो तरीका मैंने बताया, कनेक्ट करके म्यूज़िक बजा लो, या तो दूसरा तरीका यह है कि आप लोग अपने SMART WATCH का स्पीकर को यहाँ पर जो है चेंज करा लो। इस तरीके से करोगे तो आप लोग का SMART WATCH का वॉल्यूम जो इंक्रीज हो जाएगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching.